तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं sql like operator की। तो sql में like operator का काम क्या होता है? तो पहली बात तो ये जो वेयर क्लास होता है जहाँ पे हम लोग कंडीशन देते हैं वहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। क्यों किया जाता है? क्योंकि हम लोग स्पेसिफाइड पैटर्न को कॉलम में खोजना चाहते हैं, तो इसीलिए हम लोग like operator का इस्तेमाल करते हैं। और इसमें दो चीज़ों को आपको याद रखना है। इसमें दो वाइल्ड कार्ड इस्तेमाल होते हैं, एक तो परसेंट साइन है, दूसरा ये जो अंडर स्कोर से ये है। तो परसेंट सिंबल जो होता है वो रिप्रेजेंट्स जीरो वन और मल्टीपल करेक्टर्स, इसको ये दिखाता है। और अंडर स्कोर्स जो होता है वो सिंगल करेक्टर की ओर इशारा करता है, ठीक। तो उसी तरीके से जो एम एस एक्सेस है उसमें परसेंट की जगह पे एस्ट्रिक और अंडर स्कोर्स की जगह पर क्वेश्चन मार्क इस्तेमाल होता है, बस, और सब सेम रहता है, ठीक। तो ऐसे होता है ये। और इसका सिंटेक्स आपको दिख रहा होगा, select from select this column, और ये टेबल होती है, टेबल नेम, और उसके बाद यहाँ पे आपकी कंडीशन होती है कि आप किस कॉलम में कौन सा पैटर्न खोजना चाहते हैं। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि किस तरीके से आप like operator का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपने ये इस्तेमाल किया तो इसका मतलब होता है कि आप ऐसी वैल्यू को फाइंड आउट करना चाहते हैं जिसकी स्टार्टिंग ए से होती है। उसी तरीके से इस टाइप में लिखा हुआ है तो इसका मतलब आप ऐसा वैल्यू फाइंड आउट करना चाहते हैं जिसकी एंड ए से होती है। तो इस टाइप में ये सब दिया हुआ है। और एक इसका भी देख लीजिए, तो यहाँ पर ये बता रहा है कि अगर आपने इस टाइप में लिखा तो इसमें आप ऐसी वैल्यू फाइंड आउट करना चाहते हैं जिसमें सेकेंड पोजीशन पे आर बैठा हो, ठीक है। पहली पोजीशन पे कोई भी बैठ सकता है, ये बताता है कि पहली पोजीशन पे कोई भी बैठ सकता है, लेकिन सेकंड पोजीशन जो है ये बैठेगा। उसी तरीके से ये सब भी है। और ये बता रहा है कि स्टार्टिंग ए से होगी लेकिन एंड जो है वो ओ से होगी। तो इसको एग्जांपल देख लेते हैं इसका। ये आपका डेटाबेस था ऊपर, उसके बाद एग्जांपल देख लेते हैं। तो यहाँ पर है कि सिलेक्ट ऑल फ्रॉम कस्टमर्स, ठीक है। कस्टमर्स मतलब कस्टमर जो टेबल है उसमें सभी सिलेक्ट करना है। यहाँ पर क्या सिलेक्ट करना है, कॉलम के अंदर जो वैल्यू पड़े हुए हैं, इस कस्टमर नेम की कॉलम में जो वैल्यू पड़े हुए हैं, आपको कॉलम दिखाते हैं। तो ये कस्टमर्स है और इसमें जो कस्टमर नेम है ये कस्टमर नेम है, इसके अंदर जो ये वैल्यू पड़े हुए हैं, ठीक है। तो इसमें ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि जिनकी स्टार्टिंग ए से हो, तो ए से इसमें कौन कौन से हैं, जैसे कि ये हो गया अल्फ्रेड, ए से शुरुआत है, इसकी भी ए से शुरुआत है, इसकी भी ए से शुरुआत है, ठीक है। तो यही सब हमारे सामने वैल्यू आ जाएंगे अगर इसको हम लोग रन कराते हैं, ठीक है। इसको रन कराते हैं तो देखिए, तो इस कस्टमर नेम से ये कस्टमर टेबल है और ये कस्टमर नेम कॉलम है। इस कॉलम में ऐसी वैल्यूज जिनकी स्टार्टिंग ए से होती है, तो वो सभी आपके सामने आ गए, ठीक। ये सभी की स्टार्टिंग ए से है, इस तरीके से। और अगर यही आप इसको लास्ट में कर दें तो इससे क्या होगा, ऐसे सभी वैल्यूज जिनकी एंड ए से हो, ठीक। तो देखते हैं कौन कौन से आते हैं। तो देखिए ऐसे सभी वैल्यूज जिनकी एंड ए से हो, और अगर आप यहाँ पर भी ए कर दीजिए, इसका मतलब जिनकी स्टार्टिंग ए से हो और एंड ए से हो, ऐसे कौन कौन से वैल्यू हो सकते हैं? तो केवल एक है, यानी कि स्टार्टिंग ए से और एंड भी ए से, ठीक। और उसी तरीके से अगर आप यहाँ पे करना चाहें तो यहाँ पे मान लीजिए हम लोग यहाँ पे कर देते हैं अंडर स्कोर्स कर देते हैं, तो अंडर स्कोर से भी वही सेम चीज़ आएगी, हम लोग यहाँ पर अंडर स्कोर्स कर देते हैं, ठीक है। तो क्या होगा, ऐसी वैल्यू जिसका जो सेकंड कंपोनेंट, सेकंड जो है अल्फ़ाबेट है वो ए हो और लास्ट ए हो, ऐसे कौन कौन से हो सकते हैं, सेकंड ए हो और लास्ट ए हो, ऐसी वैल्यूज, ठीक। तो इसमें देखिए कौन सा था, कोई इसमें नहीं है, ठीक। तो यहाँ पर ऐसा करते हैं, बी कर देते हैं, ऐसी वैल्यू जिसका सेकंड अल्फ़ाबेट बी हो और लास्ट ए हो, इसमें भी कोई नहीं है, तो ओ करते हैं इसकी जगह पे, सेकंड अल्फ़ाबेट ओ हो और लास्ट ए हो, हाँ तो इसमें एक है, सेकंड देखिए अल्फ़ाबेट ओ है और लास्ट क्या है, ए है। तो इस तरीके से आप यहाँ से सेट कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं उस पर्टिकुलर वैल्यू को, ठीक है। तो ये पोजीशन बताता है, ठीक है। और यहाँ पर, यहाँ पर जो अंडर स्कोर्स है वो आप वहाँ पर पहला अल्फ़ाबेट कोई भी रख सकते हैं। अगर आपने यहाँ पे डबल अंडर स्कोर्स किया, इसका मतलब तीसरा जो अल्फ़ाबेट है वो ओ होना चाहिए, ऐसी वैल्यू जिसका तीसरा अल्फ़ाबेट ओ होना चाहिए और लास्ट में क्या होना चाहिए, ए पैटर्न होना चाहिए। तीसरा पैटर्न जो है, तीसरे नंबर पे जो पैटर्न है ओ होना चाहिए और लास्ट में जो पैटर्न है ए होना चाहिए। इसका देखते हैं रन करा के क्या कोई है, कोई नहीं है। और कोई और इसका रख के देखें, मान लीजिए हम लोग इसी टेबल में इसको खोजना चाहते हैं, तीसरे नंबर पे सी है और लास्ट में आर है, ठीक ठीक है। इसको रन कराते तो आपके सामने दो आ गए, तीसरे नंबर पे सी और लास्ट में आर, तीसरे नंबर पे सी और लास्ट में आर, ठीक है। इस टाइप में आप किसी भी पैटर्न वाले वैल्यू को खोज सकते हैं। और इसमें भी बाकी सब यही एग्जाम्पल दिए हुए हैं, इसमें सब में वही है। तो इसमें यही है कि लास्ट में ओ आर, बीच में ओ आर आना चाहिए और शुरू में कुछ भी हो सकता है और लास्ट में भी कुछ भी हो सकता है, लेकिन बीच में ओ आर वैल्यू आनी चाहिए। तो इस टाइप की वैल्यूज़ हैं ये। तो देखिए बीच में ओ आर आ रहा है, O R, O R, O R, देखिए ये सब ओ आर वाले आ गए, ठीक है। और इनके पहले कुछ भी हो सकता है और इनके बाद भी कुछ भी हो सकता है, ठीक। तो यही चीज़ थी इसमें, ठीक है। तो यहाँ पर हर जगह आपको मिलेगा। तो इस तरीके से ये सारा चैप्टर है, इसमें और कुछ नहीं है, इसमें आप देख लीजिएगा।